हेलो गाइज एन वेलकम बैक टू दी चैनल अगर आज के टाइम में पाइ नेटवर्क की बात करें तो पाइफेस्ट का इवेंट पूरे जोर पर है और 29 ऑफ अक्टोबर से 5 ऑफ नवंबर तक ऐसा इवेंट सेलिबिरेट किया जा रहा जहां पर जो पाइणियर से वो अपने बैक एंड के ओपर कितना तेजी से काम कर रही है और कितना फोकच्ड है कि में नेट को जल्द से जल्द ओपन किया जाए तो ये एक रिमाइंडर है के वाइसी और माइगरेशन के लिए और बात करेंगे कि इसमें क्या कुछ होने जा रहा है और ये भी डिसकस करेंगे कि ज ये टूइट उन्हें रिमाइंड कराने के लिए किया गया जिन्होंने अभी तक अपनी के वाइसी को कंप्लीट नहीं किया है और ये प्रोजेक्ट यूटिलीटी बेजडे तो इसको बिना के वाइसी के यूज नहीं कर सकते और जो के वाइसी के लिए पहले डेट रही और यही रिमाइंड कराने के लिए टूइट भी किया गया कि अब आपके पास बस 30 नवंबर तक का टाइम है अपनी के वाइसी को कंप्लीट कराने के लिए और बिना के वाइसी के आप अपने पाई को यूज नहीं कर पाऊगे और इसमें एक और बात मैंशन है ऐसे लोग डवलपर कभी भी किसी भी डेट में ठीक कर देंगे और फिर वो यूजर्स 30 नवंबर से पहले अपनी के वाइसी को सब्मिट कर सकेंगे और इसमें आगे लिखा है विद्धी नवंबर 30 के वाइसी डेडलाइन अप्रोचिंग पाई नेटवर्क एंकरेज इस यूजर्स त डवलपर के एंड पर है इसके अलावा एक और चीज़े जो लोग बोल रहे हैं कि उनका मोबाइल नंबर वेरिफाई नहीं हो पा रहा है तो आप एक काम कर सकते हो आप दूसरा मोबाइल नंबर डाल कर महाँ पर अपलाई करके देख सकते हो और अगर इससे भी आपकी प्र और यह में नेट के ओपन होने का एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है और आप अगर कुछ भी पूछना चाहते हो में नेट या फिर पाई कोई से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो माइगरेशन की जो डेड लाइन इस टाइम पर रखी गई है व बात करें तो डॉक्टर निकोलस कोकलिस ने यही काया कि 2025 में इसका पाई टूडे आएगा तो फिर यह तो शूर है कि उससे पहले इसका में नेट ओपन होना है तो यह प्रोजेक्ट आगे चलकर एक गेम चेंजर होने वाला तो इसमें अपना पूरा ध्यान नक हैं और इसस को सब्सक्राइब कर देना